हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं fantasy xpress के यूट्यूब चैनल। इस Video में हम बात करने वाले हैं Dream11 IPL 2020 के मैच नंबर 53 की, जो कि खेला जाएगा Chennai Super Kings versus Kings Eleven Punjab के बीच में। सो इस मैच को हम यहाँ पर कवर करेंगे। एक नवंबर को ये मुकाबला खेला जाएगा। दिन का पहला मुकाबला है, साढ़े तीन बजे इंडियन टाइमिंग के हिसाब से, और ये वेन्यू होगा अबू धाबी। तो इस Video में हम बात करने वाले हैं सबसे पहले दोनों टीमों के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स क्या चल रहे हैं, दो हज़ार बीस उन्नीस IPL में क्या परफॉर्मेंस इनकी रही है और कौन से वो प्लेयर्स हैं जो हमेशा टीम के लिए परफॉर्म करते हैं, अबू धाबी में क्या स्टैट्स हैं, कौन सी टीम विन करती है, फर्स्ट बैट करने वाली या फिर चेस करने वाली। साथ साथ वेन्यू की जो समरी है वो आपको बताएंगे, प्लेइंग इलेवन में क्या बदलाव हो सकते हैं और प्लेयर्स के क्या परफॉर्मेंस चल के चल रहे हैं आईपीएल में और सामने वाली टीम के खिलाफ क्या कैसा परफॉर्म करते हैं, वो सब बताने के बाद आपको Dream11 की टीम प्रोवाइड करेंगे। सो Video आप अंत तक देखिएगा, बिल्कुल भी Video को स्किप नहीं करिएगा। अगर आप Video पूरा देखेंगे तो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव चीज़ें आपको पता चलेंगी, आप खुद से भी अच्छी टीम बना सकते हैं और ग्रैंड लीग के भी काफ़ी कॉम्बिनेशन आपको मिल जाएंगे। सो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की। तो दोनों टीमों ने आपस में बाईस मैचेस खेले, जिसमें से तेरह मैचेस को चेन्नई सुपर किंग्स ने विन करा है और किंग्स इलेवन पंजाब ने मात्र नौ मैचेस को विन करा है। हालांकि ये सीजन की किंग्स इलेवन पंजाब काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और ये सीजन की चेन्नई सुपर किंग्स काफ़ी ज़्यादा वीक है। Highest score against rival team की अगर हम बात करें तो चेन्नई सुपर किंग्स का दो सौ चालीस है और किंग्स इलेवन पंजाब का दो सौ इकतीस है। Lowest score against rival team की बात करें तो चेन्नई सुपर किंग्स का एक सौ बीस है और किंग्स इलेवन पंजाब का बानवे है। दो हज़ार बीस में एक मुकाबला इन टीमों के बीच में खेला गया है जिसको सीएसके ने विन किया है, किंग्स इलेवन पंजाब ने विन नहीं करा है। दो हज़ार उन्नीस आईपीएल की अगर हम बात करें तो दो मैचेस खेले गए थे आपस में, जिसमें से एक सीएसके ने विन किया था और के एक किंग्स इलेवन पंजाब ने विन किया था। सो गाइस, हम बात करते हैं वो पिछले तीन मैचेस का परफॉर्मेंस एक बार देख लेते हैं। तो लास्ट मैच जो था दो हज़ार बीस आईपीएल का जो अठारहवां मुकाबला था, जो आपने भी देखा होगा, जिसमें यहाँ पर आप देख रहे हो Shane Watson Faf du Plessis ने बिना अपना कोई विकेट दिए हुए और eighty one eighty one run की पार्टनरशिप करी थी और दोनों ही प्लेयर्स जो थे वो not out थे। तो काफ़ी अच्छे मार्जिन से और काफ़ी बढ़िया रन बनाए थे इन्होंने और एक भी विकेट सीएसके ने नहीं खोया था पंजाब के खिलाफ जब खेली थी तो। तो बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस इनका हमेशा रहता है पंजाब के खिलाफ। जडेजा पीयूष चावला ने एक एक विकेट निकाला था, शार्दुल ठाकुर ने दो विकेट निकाले थे। किंग्स इलेवन पंजाब की तरफ से भी लोकेश राहुल हमेशा टीम के लिए परफॉर्म करते हैं, जब जब सीएसके के खिलाफ खेलते हैं तो उनके रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे हैं। तो राहुल ने सिक्सटी थ्री रन की पारी खेली थी, मयंक अग्रवाल ने छब्बीस रन की पारी खेली थी, मनदीप सिंह ने सत्ताईस रन की पारी खेली थी और निकोलस पूरन ने तैंतीस रन लगाए थे। और जहाँ तक बात है किंग्स इलेवन पंजाब के बॉलर्स की, तो इनको एक भी विकेट इस मैच में नहीं मिली थी। Fifty fifth match of IPL two thousand nineteen की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे केएल राहुल ने अगेन इकहत्तर रन की पारी खेली है। तो केएल राहुल हमेशा टीम के लिए परफॉर्म करते हैं, खासकर सीएसके के खिलाफ। क्रिस गेल ने अट्ठाईस रन की पारी खेली थी और निकोलस पूरन ने छत्तीस रन लगाए थे। तो निकोलस पूरन भी काफ़ी बढ़िया टीम के लिए परफॉर्म करते हैं जब सीएसके के खिलाफ खेलते हैं, तो इनका जो एवरेज है वो पच्चीस तीस के अराउंड का रहता है। सैम कुरन ने तीन विकेटें निकाली थी और मोहम्मद शमी ने दो विकेटें निकाली थी। उस टाइम तक सैम कुरन पंजाब से खेला करते थे दो हज़ार उन्नीस में। सीएसके की बात करें तो सीएसके की तरफ से फाफ डुप्लेसिस ने छियानवे रन की पारी खेली थी, सुरेश रैना ने तिरपन रन लगाए थे और हरभजन सिंह ने तीन विकेट और जडेजा ने भी एक विकेट निकाला था। तो यहाँ पर डुप्लेसी का भी आप परफॉर्मेंस देख सकते हो, डुप्लेसी भी लगातार किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ काफ़ी बेहतर परफॉर्म करते हैं। तो फाफ डुप्लेसिस और केएल राहुल काफ़ी इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे अगर खेलते हैं तो, क्योंकि Faf du Plessis last match नहीं खेले थे, बट अगर ये मैच खेलते तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे अपनी टीम के लिए। Eighteenth match of IPL 2019 की बात करें तो इसमें भी केएल राहुल ने 55 रन की पारी खेली है। तो आपने देखा लगातार केएल राहुल पिछले तीन मैचेस से सीएसके के खिलाफ 50 प्लस स्कोर करते आ रहे हैं, तो इनके रिकॉर्ड सीएसके के खिलाफ काफ़ी अच्छे हैं। सरफराज खान ने 67 रन की पारी खेली थी और अश्विन ने तीन विकेट निकाले थे। शेन वॉटसन ने यहाँ पर 26 रन बनाए थे। फाफ डुप्लेसिस ने अगेन चौवन रन की पारी खेली थी। एम एस धोनी ने सैंतीस रन, रायडू ने इक्कीस रन, हरभजन सिंह कुगलेजन ने दो दो विकेटें और चहल ने एक विकेट झटकी थी। तो गाइस पुराने तीन मैचेस हेड टू हेड के अगर हमने देखे हैं तो उसमें हमें ये चीज़ समझ में आ गई है कि केएल राहुल और फाफ डुप्लेसिस जो हैं उनके स्कोर पिछले तीन मैचेस से लगातार 50 प्लस जा रहे हैं और ये जो बैट्समैन हैं दोनों के दोनों काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। खास करके फाफ डुप्लेसिस तो बहुत ही ब्रिलियंट परफॉर्मेंस कर रहे हैं जब जब किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ खेल रहे हैं। अब हम बात करते हैं अबू धाबी में क्या स्टैट्स रहते हैं। अबू धाबी में जो लास्ट मैच खेला गया था वो खेला गया था फिफ्टीथ मैच ऑफ आईपीएल 2020, जिसमें किंग्स इलेवन पंजाब ने 20 ओवर में एक रन बनाए थे और राजस्थान रॉयल्स ने उसको चेस करा था 186 रन बनाकर 17 ओवर में। और इस मैच में पाँच विकेट पेसर को मिली थी, यानी कि फास्ट बॉलर्स को, और एक विकेट मात्र स्पिनर को मिली थी। इसके पहले वाले मैच में बात करें तो fortieth match of IPL 2020 खेला गया था आरसीबी वर्सेज एमआई के बीच में, जिसने जिसमें आरसीबी ने बनाया था 164 और एमआई ने बनाया था 166। एमआई ने यहाँ पर चेस किया था। तो गाइस पिछले दो मैचेस से ये देखने को मिल रहा है और दो क्या पिछले तीन मैचेस से ये देखने को मिल रहा है, टोटल कितना भी बन जाए यहाँ पर चेज हो जाता है। तो जो भी कैप्टन टॉस विन करेगा वो चेज करने की कोशिश करेगा, पहले फील्डिंग करेगा। तो ये टॉस आउटकम है और इसी बेसिस पे आप समझ सकते हैं टीम की इंपॉर्टेंस भी बढ़ जाएगी। जो भी टीम यहाँ पे चेज करती है वो चेज ईजिली कर लेती है और विनिंग विनिंग उसको मिल जाती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एक स्टैट है जो आपको पता होना चाहिए। और हम बात करें अगर अबू धाबी में आ, अभी तक के कितने विकेट्स पेसर्स ने लिए, कितने विकेट स्पिनर्स ने लिए, तो 121 विकेट अभी तक पेसर्स ने निकाली है और 57 विकेट्स स्पिनर्स ने निकाली है। तो पेसर्स ने टोटल 67.97% विकेटें निकाली हैं और स्पिनर्स ने 32.02% विकेटें निकाली हैं। और अगर हम इसको कंपेयर करें शारजा की विकेट से, तो शारजा पे आपको पता है 25% विकेट स्पिनर्स निकालते हैं। तो अबू धाबी में शारजा से बेटर परफॉर्म करते हैं स्पिनर्स। तो अगर कुछ स्पिनर्स शारजा में, जैसे आपको पता है चहल, राशिद वगैरह एक आध विकेट निकाल पाते हैं, तो उस टाइप के अगर बॉलर यहाँ पर खेलते हैं तो उनका परफॉर्मेंस थोड़ा सा ज़्यादा इंप्रूव्ड होता है। तो ये चीज़ का ध्यान रखो, यहाँ पर स्पिनर्स बाकी वेन्यू से ज़्यादा बेटर परफॉर्म कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं चेन्नई सुपर किंग्स की। तो लास्ट मैच में ही चेन्नई सुपर किंग्स ने तीन बड़े बदलाव किए थे, जिसमें शेन वॉटसन को यहाँ पर टीम में एंट्री मिली थी, लुंगी एनगिडी को एंट्री मिली थी और करण शर्मा को एंट्री मिली थी। अब इनकी जगह पे अगर टीम चेंज करना चाहती है तो फाफ डुप्लेसिस को वापस ला सकती है। डुप्लेसी की परफॉर्मेंसेस काफ़ी कंसिस्टेंट रहे किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ, तो लॉजिकल मूव है कि फाफ डुप्लेसिस को इस मैच में खेलना चाहिए। आप खिलाते नहीं खिलाते ये टीम का डिसीजन रहेगा।
एल एनगिडी की जगह पे अगर इमरान ताहिर को लाते हैं तो करण शर्मा की जगह पे शार्दुल ठाकुर यानी कि एक पेसर लाना पड़ेगा, क्योंकि पेसर और स्पिनर का एक बैलेंस बना के रखना पड़ेगा। तो ये प्रोबेबल चेंजेस है जो हो सकते हैं। और किंग्स इलेवन पंजाब की बात करें तो हुडा की जगह पे मयंक अग्रवाल इस मैच में खेल सकते हैं अगर फुली फिट होते हैं तो, और ये खेलेंगे तो ये चले जाएंगे टॉप ऑर्डर में, यानी कि केएल राहुल के साथ फिर मयंक अग्रवाल ओपन करेंगे और मनदीप को भेज देंगे नंबर चार या पाँच पे बैटिंग करने, प्रोबेबली पाँच या छः पे, क्योंकि चार पे तो पूरन आते हैं, तीन पे गेल आते हैं, तो पाँच या छः के आसपास फिर यहाँ पे मनदीप सिंह को भेज दिया जाएगा। तो ये है प्लेइंग इलेवन दोनों ही टीमों की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। अब हम आगे बात करते हैं। सो गाइस यहाँ पे प्लेयर वाइज हम परफॉर्मेंस देखेंगे, एक एक प्लेयर का क्या परफॉर्मेंस यहाँ पे चल रहा है अभी तक। सो, सबसे पहले चेन्नई सुपर किंग्स के प्लेयर्स की बात करते हैं तो अभी शेन वॉटसन ओपन कर रहे हैं। फाफ डु प्लेसिस की रिकॉर्ड भी अभी आगे आपको बता दूंगा, अभी आप शेन वॉटसन की रिकॉर्ड देख लीजिए। तो कैरियर स्टैट्स आपके सामने है, पिछले कुछ मैचेस में जो परफॉर्मेंस रही है शेन वॉटसन की वो आपके सामने है। पिछले मैच में चौदह रन, उसके पहले आठ, छत्तीस, बयालीस, चौदह, पचास, एटी थ्री not out. तो थोड़े से अनकंसिस्टेंट रहते हैं शेन वॉटसन, हमेशा परफॉर्म नहीं करते हैं और फर्स्ट बैट में थोड़ा सा बेटर करते हैं, सेकंड बैटिंग में थोड़ा सा इनके रिकॉर्ड ख़राब है। और अगर हम बात करें सामने वाली टीम के खिलाफ परफॉर्मेंस की तो वो परफॉर्मेंस भी काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। आप यहाँ पे देख सकते हैं पिछले जो इन्होंने आठ दस मैच खेले हैं उसमें से दो तीन मैचेस में ही अच्छा परफॉर्मेंस इनका आया है, बाकी के मोस्ट ऑफ the matches में परफॉर्मेंस इनका अच्छा नहीं आया। तो शेन वॉटसन के चांसेस चलने के थोड़े से कम है, तो इनसे बेहतर ऑप्शन इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि फाफ डुप्लेसिस हो सकते हैं। अगर टीम फाफ डुप्लेसिस को इस मैच में लाती है तो फिफ्टी प्लस उनका पक्का रहेगा, वॉटसन की गारंटी नहीं रहेगी। हालांकि वॉटसन ने लास्ट मैच में एट्टी थ्री not out लगाया था, वो भी फाफ डुप्लेसिस के साथ बैटिंग करके लगाया था। ऋतुराज गायकवाड़ की बात करें तो पिछले दो मैच से काफ़ी बेहतर परफॉर्मेंस इनका निकल के आ रहा है, बहत्तर रन लगाए पिछले मैच में, उसके पहले पैंसठ not out, तो काफ़ी बढ़िया फॉर्म में ये दिख रहे हैं। हालांकि शुरुआत के तीन मैचेस इनके खराब गए थे, इन्होंने किंग्स इलेवन पंजाब का भी फेस नहीं किया है, तो अच्छा खेल सकते हैं, बढ़िया यंगस्टर है। अंबाती रायडू की बात करें जो कि नंबर तीन पर बैटिंग करने आएंगे तो इनके परफॉर्मेंसेज आप देख सकते हो। जो ब्लू कलर में आप परफॉर्मेंसेज देख रहे हो ये सारी टीमों के खिलाफ इनके परफॉर्मेंस है, यानी कि अंबाती रायडू जब ड्रीम इलेवन में सारी टीमों के खिलाफ खेलते हैं तो कैसा खेलते हैं, कैसे बैटिंग करते हैं। और रेड कलर में जो आप रिकॉर्ड देख रहे हो ये पर्टिकुलरली राइवल टीम यानी कि सामने वाली टीम, यानी कि अभी चेन्नई सुपर किंग्स से किंग्स जो अंबाती रायडू खेलते हैं किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ, तो उनका क्या परफॉर्मेंस रहता है, तो रेड कलर में आपको वो परफॉर्मेंस दिखेगा। ये राइवल टीम के खिलाफ परफॉर्मेंस है। और रिसेंट ओल्डेस्ट परफॉर्मेंस यानी कि सबसे ताज़ा रिकॉर्ड है वो आपको सबसे आगे दिखेगा और इस टाइप से आप पीछे यहाँ पे जा सकते हैं। तो ये हो गई बात अंबाती रायडू की। अब बात करते हैं जगदीशन की, जिनको वैसे तो नंबर चार पे बैटिंग करने आना चाहिए, बट ये कहीं भी बैटिंग करते हैं, अभी इनका कोई फिक्स नहीं है और कभी इनको छः सात पे भी बैटिंग करने भेज देते हैं, तो थोड़े से यहाँ पर अनसर्टेन है। इसके बाद हम चलते हैं एम एस धोनी पे, जो कि मोस्ट प्रोबेबली चार नंबर पे बैटिंग करने आ रहे हैं, पिछले चार पाँच मैचेस से हम देख रहे हैं और हालांकि कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे, बट इनके रिकॉर्ड जो हैं वो किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ काफ़ी अच्छे हैं और इनका बैटिंग एवरेज भी काफ़ी अच्छा है। अगर इनका बैटिंग एवरेज नॉर्मली आप देखो तो फोर्टी वन का निकलेगा, बट इसी बैटिंग एवरेज को अगर आप किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ देखोगे तो अराउंड सिक्सटी निकलेगा, यानी कि किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ एम एस धोनी थोड़ा सा बेटर करते हैं। तो अगर आप एम एस धोनी को हर मैच में कैप्टन बनाते हैं तो आपको इस मैच में ज़रूर कैप्टन बनाना चाहिए, because ये लॉजिकल मूव रहेगा, क्योंकि इनका परफॉर्मेंस थोड़ा सा बेटर होता है किंग्स इलेवन पंजाब के बॉलर्स के खिलाफ। ये मैं मैं नहीं बोल रहा हूँ, डेटा आप यहाँ पे देख सकते हो, स्टैट्स आपके सामने है और मोस्ट ऑफ the matches में नॉट आउट रहते हैं। रिसेंट फॉर्म इनका अच्छा नहीं है, बट किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ अच्छा कर सकते हैं। सैम कुरन की बात करें तो काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है, तीन से चार ओवर बॉलिंग कर रहे हैं, हर बार विकेट निकाल रहे हैं, डेथ में एक आध ओवर कर लेते हैं और बैटिंग भी काफ़ी अच्छी करते हैं। तो इनका परफॉर्मेंस भी बैटिंग में आप यहाँ पे देख सकते हैं और साथ साथ बॉलिंग में भी इनका परफॉर्मेंस यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया प्लेयर हैं सैम कुरन और इनसे एक्सपेक्टेड है कि अच्छा परफॉर्मेंस करके देंगे। ये आपके लिए काफ़ी बढ़िया कैप्टन और वाइस कैप्टन हो सकते हैं, एक सेफ ऑप्शन ये आपके लिए हो सकते हैं, तो इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आगे चलते हैं और बात करते हैं रविंद्र जडेजा की। और रविंद्र जडेजा की अगर हम बात करते हैं, उनको काफ़ी नीचे बैटिंग करने भेजा जा रहा है और अगर इनको थोड़ा सा ऊपर बैटिंग करने भेजा जाए तो काफ़ी रन्स लगा सकते हैं। जब जब इनकी बैटिंग आती है मोस्ट ऑफ the time ये नॉट आउट रहते हैं और पच्चीस तीस के आसपास इनके रन्स रहते हैं और दो से तीन ओवर बॉलिंग भी करते हैं। लास्ट मैच में इन्होंने एक विकेट भी निकाली थी और सामने वाली टीम के खिलाफ भी पिछले दो मैचेस से लगातार विकेटें निकाल रहे हैं, यानी कि बहुत अच्छे पिक हैं आपके लिए। बस इनका बैटिंग पोजिशन थोड़ा सा ठीक हो और थोड़ा सा अगर इनको ऊपर बैटिंग करने भेजे तो आपके लिए बहुत अच्छे ऑप्शन रहेंगे पिक करने के लिए भी, और फिर आप इनको अपना वाइस कैप्टन भी रख सकते हो अगर ये थोड़ा ऊपर बैटिंग करने आते हैं तो। बट अभी आप बस इनको टीम में पिक कर लेना। मिचेल सेंटनर की बात करें, ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर हैं, पिछले दो मैचेस से लगातार एक एक विकेट टीम को निकाल के दे रहे हैं, अपने पूरे चार ओवर करते हैं। हालांकि इन्होंने कभी किंग्स इलेवन पंजाब को फेस नहीं करा है। इसके बाद बात करते हैं दीपक चहर की। लुंगी एनगिडी की आने की वजह से दीपक चहर को आप पूरे शायद कभी चार ओवर मिले भी ना, लुंगी एनगिडी को पूरे चार ओवर मिलते हैं। लास्ट मैच में आपने देखा दीपक चहर को सिर्फ तीन ओवर मिले, बट जब लुंगी एनगिडी नहीं थे उस टाइम पे दीपक चहर को पूरे चार ओवर मिल रहे थे और दो ओवर पूरे डेथ में भी करने को मिल रहे थे। तो अभी की स्थिति यह है कि लुंगी एनगिडी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे टीम के लिए और दीपक चहर आप सेकेंडरी ऑप्शन आपके लिए रहेंगे। दीपक चहर की परफॉर्मेंस आप यहाँ से देख सकते हैं और सामने वाली टीम के खिलाफ भी परफॉर्मेंस इतने अच्छे नहीं है। पिछले जो छः मैचेस खेले सामने वाली टीम के खिलाफ उसमें दो बार ही विकेट निकाली है, बाकी चार बार ये विकेटलेस रहे हैं। लुंगी एनगिडी की बात करें तो पिछले मैच में इनको दो विकेटें मिली हैं, डेथ में गेंदबाजी करते हैं और पूरे चार ओवर करते हैं। उसके पहले एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, तो हमेशा ये विकेट निकाल ही लेते हैं। साथ ही साथ पिछले मैच में जो इन्होंने खेला है किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ उसमें चार विकेटें निकाली थी, तो एनगिडी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आते हैं करण शर्मा। करण करण शर्मा का आप परफॉर्मेंस यहाँ पे देख सकते हो, कोई कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस इनका नहीं है। हालांकि यहाँ पर स्पिनर्स शारजा से थोड़ा सा बेटर करते हैं और दुबई से थोड़ा सा शायद कम, क्योंकि दुबई और शारजा का लगभग परसेंटेज बराबर ही है विकेट्स जो स्पिनर्स को मिलती हैं तैंतीस पैंतीस के अराउंड, और शारजा का पच्चीस परसेंट है, तो यहाँ पर स्पिनर्स थोड़ा सा बेटर रहते हैं। तो करण शर्मा की परफॉर्मेंस यहाँ पे आप देख सकते हैं, सामने वाली टीम के खिलाफ रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं है। इसके बाद बेंच में हम बात करते हैं तो बेंच में ऑप्शन में इमरान ताहिर हैं। परफॉर्मेंस आप इनका देख सकते हो, पिछले दो मैचेस इनको विकेटें नहीं मिली हैं, दो ही मैचेस इनको खेलने को मिले, बट बहुत इकोनॉमिकल थे। सामने वाली टीम के खिलाफ रिकॉर्ड बात करें तो ठीक ठाक है, कुछ मैचेस में विकेटलेस भी गए हैं, कुछ मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी किया है।
इसके बाद फाफ डुप्लेसिस के बारे में आपको बता रहा था। फाफ डुप्लेसिस का पिछले तीन चार मैच से परफॉर्मेंस उतना अच्छा तो नहीं आया, बट जब जब किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ खेलते हैं पिछले तीन मैचेस से लगातार अर्धशतक लगा रहे हैं, यानी कि पिछले तीन मैचेस से लगातार फिफ्टी प्लस स्कोर इनके हैं। अगर खेलते हैं तो बहुत वैल्यूएबल रहेंगे। इसके बाद मोनू कुमार की परफॉर्मेंस तो इतनी कोई खास है नहीं। शार्दुल ठाकुर की अगर हम बात करें तो इनका परफॉर्मेंस थोड़ा सा बेटर है। ये एक बहुत अच्छे इंक्लूजन हो सकता है अगर टीम इनको खिलाना चाहे, क्योंकि इनके रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे हैं। किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ पिछले चार मैचेस में लगातार विकेटें इन्होंने झटकी हैं और पिछले चार मैचेस से आप देख रहे हो दो से तीन विकेटें निकाल रहे हैं, एक विकेट नहीं, दो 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 तीन विकेटें, तो टोटल अगर आप निकालें तो नौ विकेटें इन्होंने निकाल के दी हैं पिछले चार मैचेस में। तो मोस्ट वैल्यूएबल है शार्दुल ठाकुर। अगर कल के मैच में खेलते हैं तो आपकी टीम में मेरे हिसाब से होने चाहिए। रिकॉर्ड्स काफ़ी अच्छे हैं इनके किंग्स इलेवन पंजाब के बैट्समैन के खिलाफ, काफ़ी परेशान उनको करेंगे। जॉश हेजलवुड के रिकॉर्ड आप देख सकते हो, पंजाब के खिलाफ इन्होंने कभी खेला नहीं है, तीन ही मैचेस खेले हैं, तो उनका परफॉर्मेंस आपके सामने है। इसके बाद बात करते हैं पीयूष चावला की, केदार जाधव, ड्वेन ब्रावो की, तो इनके भी रिकॉर्ड सामने हैं। खेलने के चांसेस तो ना के बराबर हैं। अगर आप कहीं खेलते हुए आपको दिख जाते हैं तो रिकॉर्ड आपके पास होने चाहिए। अब बात करते हैं मुरली विजय, के एम आसिफ की, तो इनके भी रिकॉर्ड आपके सामने है। अगर खेलते हैं तो आप आपके पास रिकॉर्ड होने चाहिए। अब बात करते हैं के एल राहुल, मनदीप सिंह की, जो अभी टीम के लिए ओपन कर रहे हैं। बट पर अगर मयंक अग्रवाल आएंगे दीपक हुडा की जगह पे, अगर फुली फिट होते हैं तो फिर वो ओपन करेंगे के एल राहुल के साथ। के एल राहुल का पिछले दो तीन मैचेस का परफॉर्मेंस आप यहाँ पे देख सकते हो, कंसिस्टेंटली टीम के लिए रन्स लगा रहे हैं। अभी बड़ी बड़ी इनिंग्स तो नहीं खेल रहे कुछ मैचेस से, बट फिर भी नॉर्मल इनिंग्स भी इनकी जो होती है वो पच्चीस तीस के अराउंड होती है, यानी कि ये आपको बहुत ज़्यादा कम पॉइंट नहीं देंगे, ये अच्छे ही पॉइंट आपको देंगे। विकेट कीपरिंग के भी काफ़ी पॉइंट आपको देते हैं। तो के एल राहुल एक बहुत भरोसेमंद ऑप्शन है जिसको आप कैप्टन रख सकते हो। इसके बाद बात करते हैं मनदीप सिंह की। मनदीप सिंह का परफॉर्मेंस आप देख सकते हो पिछले दो तीन मैचेस में, एक मैच में काफ़ी बढ़िया खेले हैं, छियासठ not out, पिछले मैच में जीरो पे आउट हो गए। तो ये रिलायबल नहीं है, कंसिस्टेंट नहीं है, बट बड़ी इनिंग खेल सकते हैं। इनके परफॉर्मेंस से आप यहाँ पे देख सकते हो सीएसके के खिलाफ उतने अच्छे परफॉर्मेंस है नहीं इनके। रविंद्र जडेजा इनकी दो बार विकेट निकाल चुके हैं, तो इनके सामने जो थ्रेट रहेगा वो रविंद्र जडेजा करेगा। हालांकि कोई ऐसा कोई बहुत बड़ा थ्रेट नहीं है, मनदीप सिंह जल्दी भी आउट हो जाएंगे किसी और बॉलर के सा, सामने भी, तो इन पर ज़्यादा आप भरोसा ना करिएगा। इसके बाद आते हैं क्रिस गेल। क्रिस गेल का परफॉर्मेंस आप यहाँ से देख सकते हो, लास्ट मैच में निन्यानवे रन की पारी, उसके पहले इक्यावन, बीस, उनतीस, तो काफ़ी बढ़िया फॉर्म में क्रिस गेल यहाँ पे चल रहे हैं। सामने वाली टीम के खिलाफ भी अगर आप रिकॉर्ड देखें तो लगभग हर दूसरे मैच में काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस इनका रहता है। आप यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी बड़ी बड़ी इनिंग्स इन्होंने खेल रखी हैं सामने वाली टीम के खिलाफ, तो बहुत कम फ्लॉप होते हैं। बाकी अच्छे प्लेयर हैं, आपको पिक भी करना चाहिए। वाइस कैप्टन के भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन रहेंगे। निकोलस पूरन की बात करें तो पिछले कुछ मैचेस का परफॉर्मेंस ये रहा, और साथ ही साथ पिछले दो मैचेस जो इन्होंने खेले हैं सीएसके के खिलाफ, तो उसमें तैंतीस सौ छत्तीस रन की पारी लगाई है। तो इसी को देखें तो पच्चीस तीस रन की इस मैच में भी पारी आ सकती है। ग्लेन मैक्सवेल की बात करें तो इन्होंने लास्ट मैच में छः नॉट आउट रहे। मोस्ट ऑफ द टाइम ये फ्लॉप ही जा रहे हैं। एक मैच में बस बत्तीस रन लगाए थे, बाकी के सारे मैच लगभग फ्लॉप हैं इनके। सामने वाली टीम के खिलाफ भी एक नब्बे और पंचानवे रन की पारी है जो बहुत पहले इन्होंने खेली थी। बाकी जो पिछले चार पाँच मैच हैं उसमें भी टोटल फ्लॉप हैं। रविंद्र जडेजा इनका आमतौर पर विकेट निकाल लेते हैं।
बॉलिंग में भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, कभी इनको बॉलिंग नहीं भी मिलती है, कभी एक आध दो ओवर मिल भी जाते हैं तो वो थोड़ा सा इशू रहता है। तो मैक्सवेल इतने कोई अच्छे ऑप्शन नहीं है, इनसे अच्छे ऑप्शन तो फिर निकलस पूरन है। अगर आपको पिक ही करना है मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन तो फिर निकलस पूरन तक बैटिंग आप रख सकते हैं, मैक्सवेल को ना ही पिक करें तो बेटर रहेगा। दीपक हुडा की बात करें तो सिर्फ इनिंग्स को एंकर करते हैं, कोई खास इनका इन्वॉल्वमेंट नहीं है टीम में, सो इनको आप अभी होल्ड पे रखिए। क्रिस जॉर्डन की बात करते हैं, डेथ में गेंदबाजी करेंगे, काफ़ी बढ़िया बॉलर हैं टीम के और इंग्लैंड के मेन पेसर हैं। पिछले तीन मैचेस से चार मैचेस से विकेटें निकाल के दे रहे हैं, हर मैच में एक आध विकेट मिनिमम निकाल के देते हैं। सामने वाली टीम के खिलाफ एक ही मैच खेले उसमें विकेट इनको नहीं मिली, बट आपकी टीम में मस्ट पिक होने चाहिए। मुरुगन अश्विन की बात करें तो पूरे चार ओवर डालते हैं, बिश्नोई से थोड़े ज़्यादा वैल्यूएबल हैं। पिछले तीन चार मैच में अगर हम बात करें तो लगातार एक एक विकेट तो निकाल के देते हैं और पूरे चार ओवर कराते हैं। तो अगर आप बिश्नोई और मुरुगन अश्विन में थोड़े बहुत कंफ्यूज हैं तो मैं आपको मुरुगन अश्विन सजेस्ट करूंगा, बढ़िया बॉलर हैं। बिश्नोई भी काफ़ी अच्छे हैं बट ये कंसिस्टेंटली आपको विकेट्स निकाल के देंगे। बिश्नोई की बात करें तो ये आप देख सकते हो पिछले चार मैचेस में दो मैचेस में विकेटलेस थे और दो में विकेटें निकाली हैं, तो ये थोड़े से इनकंसिस्टेंट है। और मोहम्मद शमी की बात करें तो ये पिछले मैच में ज़रूर विकेटलेस रहे बट ये आमतौर पर ऐसा होता नहीं इनके साथ, हमेशा एक से दो विकेट लेके जाते हैं। टीम के मेन पेसर हैं और डेथ में गेंदबाजी करते हैं तो इनको विकेट भी मिल जाती है। तो मोहम्मद शमी आपकी टीम में कन्फर्म पिक होने चाहिए। अर्शदीप की बात करें तो दो, दो से तीन ओवर इनको बॉलिंग मिलती है। परफॉर्मेंस पिछले दो मैचेस से इनका अच्छा नहीं आ रहा है, उन्होंने कभी सीएसके को फेस भी नहीं करा है। तो आपके लिए मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर्स में मोहम्मद शमी रहेंगे, क्रिस जॉर्डन रहेंगे। बाकी अगर सेकेंडरी ऑप्शंस में देखें तो मुरुगन अश्विन एक अच्छे ऑप्शन है, फिर अर्शदीप और बिश्नोई आएंगे। अब हम बात करते हैं बेंच ऑफ किंग्स इलेवन पंजाब की, तो जेम्स नीशम ऑप्शन में है, मुजीब है, सिमरन सिंह है, शेल्डन कॉटरेल है। इसके अलावा बात करें तो यहाँ पे सरफराज खान है, हरप्रीत बरार है, ईशान पोरेल है, कृष्णप्पा गौतम है। आगे बात करें तो करुण नायर और मयंक अग्रवाल हैं। तो गाइज़ ये हो गई बात यहाँ पर स्टैट्स की। अब हम चलते हैं Dream11 की ऐप पे और देखते हैं हमारी क्या टीम बनती है इस मैच के लिए।
सो गाइज़ यहाँ पर मैंने आपके लिए इस मैच में तीन टीमें बनाई हुई हैं, जिसमें से टीम वन और टीम टू जो है वो आप स्मॉल लीग में यूज़ कर सकते हैं और टीम थ्री जो है वो काफ़ी ज़्यादा रिस्की है और जिसको आपको सिर्फ ग्रैंड लीग में यूज़ करना है और ये सोच के यूज़ करना है कि ये टीम आपको कुछ भी विनिंग नहीं देगी, यानी कि बिल्कुल आप इसको लगा के छोड़ दीजिएगा because इसके चलने के चांसेस मात्र एक से दो परसेंट है। सबसे पहले वही टीम आपको दिखा दे रहा हूँ जो मोस्ट रिस्की है, वो मैंने बनाई है, जिसमें कैप्टन मैंने महेंद्र सिंह धोनी को रखा है, वाइस कैप्टन लोकेश राहुल को रखा है। बहुत यूनिक टीम है और चलने का चांस मात्र एक परसेंट है। तो ये ऐसी टीम होती है जो आपको एकदम से काफ़ी ज़्यादा विनिंग करा सकती है, बट ध्यान रखिए रिस्क भी उसका काफ़ी ज़्यादा है। तो ज़्यादा रिस्क नहीं है टीम में। हालांकि मैक्सवेल को मैंने पिक करा है जो नॉन कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर रहे हैं, साथ साथ धोनी को पिक करके सीधा कैप्टन रखा है, क्योंकि धोनी का जो एवरेज है नॉर्मल एवरेज इनका 40 का बनता है, बट किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ इनका एवरेज बढ़ जाता है और पैंसठ का हो जाता है। तो वो सब देख के captain Dhoni, vice captain Lokesh Rahul, ये मेरी ग्रैंड लीग की स्पेशल टीम है जिसको मैं लगा के बस भूल जाऊंगा। और वहीं हम बात करें टीम वन और टीम टू की, तो ये आपके लिए सेफ टीम्स हैं जो आप स्मॉल लीग में यूज़ कर सकते हो। तो ये मेरी पहले टीम वन है, इसको देख लीजिए। कैप्टन लोकेश राहुल है, टीम में मनदीप सिंह को लिया है। मनदीप सिंह को लेना मैं चाहता नहीं हूँ, बट मेरे पास इतने क्रेडिट है नहीं, वरना मेरी पहली ऑप्शन जो रहेगी वो निकलस पूरन रहेगी। निकलस पूरन ज़्यादा बेटर ऑप्शन रहेंगे, बट फिर भी राहुल के साथ अभी मनदीप ही ओपन कर रहे हैं, तो आप इनको टीम में पिक कर लीजिए। क्रिस गेल को ले लीजिए, गायकवाड़ को आपको पिक करना है, वॉटसन और रायडू को पिक करना है। इसके बाद ऑप्शन में सैम कुर्रन है, रविंद्र जडेजा है, क्रिस जॉर्डन, मोहम्मद शमी और लुंगी एनगिडी। तो ये मेरी टीम है टीम वन, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम बात करते हैं टीम टू की। सो गाइज ये मेरी टीम टू है, इसमें मैंने क्या बदलाव करा है सबसे पहले वो देख लीजिए। मैंने शेन वॉटसन को यहाँ से हटाया है अपनी टीम से और निकलस पूरन को पिक करा है। शेन वॉटसन टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे, बट अगर उनके रिकॉर्ड्स देखे जाएं तो थर्टी परसेंट मैचेस में ही वो अच्छा परफॉर्म करते हैं किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ। बाकी सत्तर परसेंट मैचेस में काफ़ी ख़राब परफॉर्मेंस है उनका। और लास्ट जो परफॉर्मेंस है वही 83 का अच्छा आया था, 83 रन्स कुछ लगाए थे लास्ट मैच में। उसके पहले के सारे मैचेस लगभग फ्लॉप ही जा रहे थे। तो उसको देखते हुए मैंने यहाँ पर शेन वॉटसन को ड्रॉप करके निकलस पूरन को पिक करा है। बाकी मेरी टीम एज it is है, कैप्टन भी सेम है, वाइस कैप्टन भी सेम है। तो ये मेरी दो टीम है, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं आपको टीम वन अच्छी लग रही है कि टीम टू अच्छी लग रही है। टीम वन में शेन वॉटसन है और टीम टू में निकलस पूरन है, बस इतना सा फ़र्क है। और टीम थ्री जो है वो तो काफ़ी ज़्यादा रिस्की है, वो आप अगर लगाएं तो भूल ही जाइएगा कि इससे कुछ पैसा वापस आना है। अगर ये टीम चल जाती है तो आपका काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट भी हो सकता है, ध्यान रखिए। सो ग्रैंड लीग के ऑप्शंस डिस्कस करते हैं थोड़ा। यहाँ पर आपको सबसे पहले टीम बनाकर दिखाता हूँ, उसी में आपको ग्रैंड लीग के ऑप्शंस बता देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख रहे हो निकलस पूरन जो है वो एक काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। नंबर चार पे इनसे अच्छा बैटिंग में स्ट्राइक रेट किसी भी प्लेयर का नहीं है, ध्यान रखिए। पूरे आईपीएल में निकलस पूरन जैसा स्ट्राइक रेट नंबर चार पे किसी भी प्लेयर का नहीं है। काफ़ी जल्दी रन्स लगाते हैं, अगर इनको दो ओवर खेलने भी मिल जाते हैं तो ईजिली दो ओवर में आराम से पच्चीस तीस रन लगा सकते हैं। तो इस लेवल का इनका परफॉर्मेंस है। पिछले दो मैचेस में लगातार सीएसके के खिलाफ थर्टी प्लस स्कोर इनका है। तो ये ग्रैंड लीग के बहुत अच्छे ऑप्शन रहेंगे। अगर लोकेश राहुल, क्रिस गेल जल्दी आउट हो जाते हैं तो निकलस पूरन एकमात्र ऐसे बैट्समैन है जो टीम के लिए मैक्सिमम रन जुटा सकते हैं। तो ग्रैंड लीग का स्पेशल ऑप्शन निकलस पूरन रहेगा। और एम एस धोनी भी, एम एस धोनी का स्ट्राइक रेट बढ़ जाता है, मैंने आपको बता चुका हूँ, चालीस से पैंसठ का हो जाता है किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में ये दो प्लेयर जो आपको दिख रहे हैं, निकलस पूरन, एम एस धोनी, ये ग्रैंड लीग की स्पेशल ऑप्शन है। अब बैटिंग में चलते हैं तो बैटिंग में मयंक अग्रवाल अगर कल का मैच खेलेंगे तो थोड़ी सी दिक्कत होगी क्रेडिट को लेके। मैं आपको बताऊं Dream11 पे काफ़ी दिक्कत होने वाली है, तो आप यही सोचिए कि मयंक अग्रवाल ना खेलें। बट अगर खेल गए तो टीम काफ़ी ज़्यादा रिस्की हो जाएगी। वो टीम मैं आपको टेलीग्राम पे लास्ट ले दूंगा, टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाके ज्वाइन कर लीजिए। फाइनल टीम जो भी रहेगी वो आपको वहाँ पर मिल जाएगी। सो ये है ग्रैंड लीग की दो ऑप्शन जो विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको दे चुका हूँ। अब बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में मैक्सवेल, ग्लेन मैक्सवेल बहुत बढ़िया ऑप्शन है। अच्छा, ग्लेन मैक्सवेल का भी मैं आपको बता दूँ, सीएस के खिलाफ इनके परफॉर्मेंसेज भी काफ़ी अच्छे रहते हैं। पुराने आईपीएल में तो काफ़ी अच्छा करा है, ये आईपीएल में बिल्कुल भी नहीं चल पाए हैं। तो ग्लेन मैक्सवेल मेरी तीसरी ऑप्शन रहेगी ग्रैंड लीग की, ध्यान रखिए ग्लेन मैक्सवेल को ज़रूर ट्राई करना है। कुछ ओवर्स बॉलिंग कर सकते हो, नंबर पाँच पे बैटिंग करते हैं। अगर टॉप ऑर्डर फ्लॉप होता है तो निकोलस पूरन के अलावा ग्लेन मैक्सवेल भी टीम के लिए काफ़ी बढ़िया परफॉर्म कर सकते हैं। बॉलिंग में चलते तो बॉलिंग में एज it is कोई इतना अच्छा बॉलर है नहीं कि जो आपको ग्रैंड लीग मेरे हिसाब से विन करा सके। जो सबसे अच्छे बॉलर थे वो हमने पिक कर लिए अपनी हेड टू हेड की टीम में। तो जो ओवरऑल मेरी टीम बनी है, इस टीम में अगर हम बात करें तो ये तो मेरी हेड टू हेड की टीम हो गई, बट अगर ग्रैंड लीग के ऑप्शंस पूछे तो मैं आपको बता चुका हूँ निकोलस पूरन, एम एस धोनी और ग्लेन मैक्सवेल जो हमारी टीम में है भी नहीं, इन प्लेयर्स को आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है। कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, रोटेट करके भी कर सकते हो। सो गाइस, अब Video को यहाँ पर हम करते हैं खत्म। आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं आपको टीम वन अच्छी लगी कि टीम टू अच्छी लगी और टीम थ्री पे आपकी क्या सजेशंस हैं। साथ ही साथ आपका कोई फीडबैक हो तो आप दे सकते हैं, हम नेक्स्ट Video में उसको भी इंप्लीमेंट करेंगे। सो गाइस, फिलहाल के इतना ही। Okay guys, bye, best of luck.